हेलो गाइस, तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि जितना भी cbse ने डिलीट किया है पोर्शन आपका, वो हम class 9 maths का deleted portion हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें क्या पढ़ना है एंड टाइम पर, क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। अभी तक तो हमने सब पढ़ लिया होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पढ़ना तो अपने को सब कुछ है, लेकिन एग्जाम टाइम में हमें क्या पढ़ना है वो आपको देखना होगा। क्लियर है? तो एग्जाम टाइम में आपको क्या डिलीट करना है, क्या चीज़ नहीं पढ़नी है, तो एक बार आप चेक कर लो, देन उसके बाद में ही आप प्रिपरेशन करना। हाफ ईयरली एग्जाम्स आ गए हैं आपके, तो यहाँ पर देखिए cbse ने जो डिलीट किया है, चैप्टर नंबर जो फर्स्ट है हमारा नंबर सिस्टम, इसके अंदर जो एक्सरसाइज 1.4 है कंप्लीटली डिलीट कर दी गई है। एक्सरसाइज 1.4 जो है वो मैग्नीफिकेशन वाली जो एक्सरसाइज है, जो नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करते हैं हम पॉइंट वाली वैल्यू को मैग्नीफिकेशन प्रोसेस से, वो आपका डिलीट कर दिया गया है। तो एक्सरसाइज 1.4 आपको नहीं करनी है, ठीक है। फिर देखिए आगे चैप्टर नंबर 2 पॉलिनोमियल्स। पॉलिनोमियल्स बिल्कुल भी डिलीट नहीं है, तो पॉलिनोमियल्स चैप्टर जो है वो पूरा आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। जितनी भी एक्सरसाइज है पॉलिनोमियल्स के अंदर पूरी आपको कंप्लीट करनी है। यहाँ पर cbse ने कुछ भी आपका डिलीट नहीं किया है। चैप्टर नंबर 3 में देखिए कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो चैप्टर है चैप्टर नंबर 3, उसके अंदर एग्जाम्पल नंबर 4 आपको नहीं करना है और एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर 2 भी नहीं करना है। देखिए क्वेश्चन नंबर आप फर्स्ट आप कर सकते हो, लेकिन क्वेश्चन नंबर 2 आपको नहीं करना है। उस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो नहीं आएंगे, प्लॉट करने वाले क्वेश्चंस आपके नहीं आएंगे, वो डिलीट कर दिया गया है, ठीक है। चैप्टर नंबर 4 की अगर बात करें, और चाहे तो आप चैप्टर नंबर 3 बिल्कुल छोटा सा है तो पूरा आप करके भी जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, छोटा सा पोर्शन यहाँ पर कट किया है cbse ने। अब देखिए चैप्टर नंबर 4 की अगर हम बात करें तो चैप्टर नंबर 4 में linear equations in two variables, जिसमें एक्सरसाइज जो 4.3 है और 4.4 है, दोनों एक्सरसाइज आपकी कट कर दी गई है cbse के द्वारा, ठीक है। तो 4.3 एंड 4.4 ये दोनों एक्सरसाइज, जो 4.3 है वो थोड़ी सी टिपिकल लगती है, ये एक्सरसाइज आपकी कट कर दी गई है। तो 4.3 और 4.4 दोनों एक्सरसाइज आपको नहीं करनी है, सिर्फ 4.1 और 4.2 आपको करके जाना है। क्लियर है। चैप्टर नंबर 5 की अगर हम बात करें तो यूक्लिड ज्योमेट्री छोटा सा चैप्टर है, यहाँ पर कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, नथिंग डिलीटेड। क्लियर है। चैप्टर नंबर 6 की अगर हम बात करें तो लाइंस एंड एंगल्स है। लाइंस एंड एंगल्स चैप्टर के अंदर जो एक्सरसाइज लास्ट वाली एक्सरसाइज है 6.3, जहां पर हम एंगल्स फाइंड करते हैं, वो आपका cbse ने डिलीट कर दिया है। तो आपको 6.1 और 6.2 करके जानी है और उससे रिलेटेड थ्योरम्स आपको करके जानी है, उसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करके जाना है। 6.3 जो है वो आपको नहीं करके जानी है। क्लियर है। चैप्टर नंबर 7 की अगर हम बात करें तो चैप्टर नंबर 7 जो ट्रायंगल्स है, ट्रायंगल्स के अंदर जो एक्सरसाइज 7.4 है ये आपकी डिलीट कर दी गई है और एक्सरसाइज 7.4 से रिलेटेड जितनी भी हमारी थ्योरम्स हैं उनको भी आपको नहीं करके जाना है। तो एक्सरसाइज 7.4 जो है वो आपकी डिलीट कर दी गई है, 7.1, 7.2, 7.3 आपको करके जानी है, ठीक है। और रिलेटेड जितने भी एग्जाम्पल्स होते हैं एक्सरसाइज से वो भी आपको नहीं करके जाने हैं। क्लियर है। अब देखिए चैप्टर नंबर 8 जो है क्वाड्रिलेटरल्स, क्वाड्रिलेटरल्स के अंदर कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, क्योंकि एक देखा जाए तो क्वाड्रिलेटरल्स बड़ा चैप्टर है लेकिन इतना भी बड़ा नहीं है, तो यहाँ पर आपका कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, nothing deleted. Chapter number 8 quadrilaterals.
ठीक है, चैप्टर नंबर जो नाइन्थ है areas of parallelogram and triangles, यहाँ पर आपका पूरा चैप्टर डिलीट कर दिया गया है। ये चैप्टर आपको नहीं करना है। Chapter number ninth, chapter number ninth पूरा चैप्टर डिलीट कर दिया गया है, कुछ भी आपको चैप्टर नाइन से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर है? तो इसको तो आप क्रॉस कर दीजिए कि ये चैप्टर हमें नहीं पढ़ना है। चलिए चैप्टर नंबर टेंथ में देखते हैं। चैप्टर नंबर टेन जो है सर्कल, इसके अंदर थ्योरम जो है टेन पॉइंट फाइव, इसको आपको रिड्यूस करना है। टेन पॉइंट फाइव जो थ्योरम है ये नहीं पढ़नी है, बाकी आपको सब कुछ पढ़ना है चैप्टर नंबर टेन सर्कल में से। ठीक है, सर्कल के अंदर आपको सब कुछ पढ़ के जाना है। टेन पॉइंट फाइव जो थ्योरम है ये आपकी रिड्यूस कर दी गई है, ये आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। ठीक है, चलिए चैप्टर नंबर इलेवेंथ में जो कंस्ट्रक्शन चैप्टर है, भैया पूरा का पूरा चैप्टर आपका क्या कर दिया गया है, डिलीट। तो कंस्ट्रक्शन चैप्टर को भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्या चैप्टर नंबर इलेवन जो कंस्ट्रक्शन है, इस चैप्टर को भी आपको करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चैप्टर नंबर ट्वेल्थ को देखते हैं तो चैप्टर नंबर ट्वेल्थ जो है हीरोन्स फार्मूला, इसके अंदर जो एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट टू है वो पूरी की पूरी रिड्यूस कर दी गई है और उससे रिलेटेड जितने भी एग्जांपल्स हैं वो भी आपके रिड्यूस हो गए। तो ट्वेल्व पॉइंट वन जो एक्सरसाइज है वो आपको करके जानी है, क्योंकि यहाँ पर आपकी टोटल नंबर ऑफ एक्सरसाइज कितनी है, दो ही एक्सरसाइज है ट्वेल्व पॉइंट वन और ट्वेल्व पॉइंट टू, तो ट्वेल्व पॉइंट टू तो को तो रिड्यूस कर दिया गया है, तो ट्वेल्व पॉइंट वन एक्सरसाइज आपको करके जानी है हीरोन्स फार्मूला में। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर थर्टीन की तरफ। थर्टीन में सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम है और सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में आपका क्या डिलीट किया गया है, एक क्यूब किया गया है, क्यूबॉइड किया गया है और आपका एक सिलेंडर डिलीट किया गया है। इसके अलावा जितने भी फिगर्स है, कॉन है, स्फेयर्स है, ठीक है, ये आपके आएंगे। तो क्यूब, क्यूबॉइड और सिलेंडर से रिलेटेड जितनी भी एक्सरसाइज है वो डिलीट कर दी गई है। तो मैं आपको बता देता हूँ क्यूब, क्यूबॉइड और सिलेंडर से रिलेटेड कौन कौन सी एक्सरसाइज है। थर्टीन पॉइंट वन है, थर्टीन पॉइंट टू है, थर्टीन पॉइंट फाइव है और थर्टीन पॉइंट सिक्स है। ये चारों एक्सरसाइज आपको नहीं करनी है। इसके अलावा जो आपकी एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट थ्री है, थर्टीन पॉइंट फोर है, ये आपको करके जानी है और थर्टीन पॉइंट सेवन है, ये आपको करके जानी है। टोटल नंबर ऑफ एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट सेवन तक है, तो थर्टीन पॉइंट थ्री आपको करनी है, थर्टीन पॉइंट फोर आपको करनी है और थर्टीन पॉइंट सेवन आपको करके जानी है। क्लियर है यहां पर? चलिए चैप्टर नंबर फोर्टीन में देखिए स्टैटिस्टिक्स। स्टैटिस्टिक्स में आपका क्या रिड्यूस किया गया है, एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट वन आपकी रिड्यूस कर दी गई है, फोर्टीन पॉइंट टू आपकी रिड्यूस कर दी गई है, फोर्टीन पॉइंट फोर भी आपकी रिड्यूस कर दी गई है। ओनली आपको यहां पर फोर्टीन पॉइंट थ्री पढ़नी है। क्या पढ़ना है आपको? फोर्टीन पॉइंट थ्री को आपको पढ़ना है। सिर्फ स्टैटिस्टिक्स के अंदर आपको फोर्टीन पॉइंट थ्री को पढ़ना है। क्लियर है? चलिए चैप्टर नंबर फिफ्टीन जो है प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी के अंदर चैप्टर डिलीट कर दिया गया है, तो प्रोबेबिलिटी भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, पूरा का पूरा चैप्टर रिड्यूस हो गया है, तो प्रोबेबिलिटी आपको नहीं पढ़नी है। तो टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स कितने रिड्यूस हुए? पूरा चैप्टर रिड्यूस, मतलब वन, टू और थ्री, तीन चैप्टर्स तो आपको रिड्यूस हो गए हैं। अब बचे कितने? टोटल चैप्टर कितने हैं? फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन में से आपको कितने चैप्टर करने हैं? ट्वेल्व चैप्टर करने हैं, और ट्वेल्व चैप्टर में भी कुछ कुछ पोर्शंस आपका कटा हुआ है, तो आपको इतनी पढ़ने की इतनी ज़रूरत नहीं है, मतलब आपको इतना प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है, ईजिली आप ये कवर कर सकते हो कोर्स। जितना मैंने आपको बताया है ये सब चीज़ें रिड्यूस्ड है, तो आपको इनको पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है। एंड टाइम पर जो भी आपके अभी हाफ ईयरली में एग्जाम्स हो रहे हैं, यहाँ पर जो भी आपके चैप्टर्स आ रहे हैं, तो आप इन चैप जो जो भी टॉपिक्स आपके डिलीट हुए हैं इनको आपको रिक्वायरमेंट नहीं है पढ़ने की, इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं बनेगा। क्लियर है बात? तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.